तो फाइनली दोस्तों रेसलमेनिया आ गया है और कल सुबह रेसलमेनिया देने वाला है साढ़े पांच बजे सोनी टेन वन और सोनी टेन थ्री पे। और रेसलमेनिया का लाइव अपडेट दूंगा मैं अपने चैनल पे, तो जो जो चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और तैयार रहो कल सुबह के लिए, क्योंकि कल सुबह मैं रेसलमेनिया का लाइव अपडेट दूंगा। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता देता हूं कि रेसलमेनिया में कौन कौन विनर बन सकते हैं। तो आइए दोस्तों अब करते हैं वीडियो को शुरू और सबसे पहले बात करते हैं Edge versus Demon King Finn Balor के मैच के बारे में। ये मैच हो रहा है wrestlemania 39 के नाइट टू में और बेटिंग ऑड्स के हिसाब से इस मैच के विनर बन सकते हैं डेमन किंग फिन बैलर। और मुझे भी ऐसे ही लगता है कि Edge versus Demon King Finn Balor के मैच के winner Demon King Finn Balor ही बनेंगे। इसका कारण यह है कि डेमन किंग फिन बैलर को wwe पुश देना चाहती है। roman reigns से हारने के बाद डेमन किंग फिन बैलर का पुश थोड़ा खत्म हो चुका है, तो रेसलमेनिया में हेल इन the cell के अंदर एज को हराने के बाद उसका पुश कुछ ना कुछ तो जरूर बढ़ेगा। तो इसलिए मुझे भी लगता है कि इस मैच में विनर बनेंगे Demon King Finn Balor. Raw women's championship के लिए मैच हो रहा है बियांका बेलर वर्सेस आस्का के बीच में और बेटिंग ऑड्स के हिसाब से इस मैच के विनर बनेंगी आस्का। और मुझे लगता है कि बेटिंग ऑड्स यहाँ भी सही है, क्योंकि आस्का एक नए अवतार में wwe में आ चुकी है और wwe को आस्का की इस नए गिमिक को एक पुश देना है। तो पुश लेने के लिए आस्का को बियांका बेलर को हराना ही पड़ेगा और मुझे लगता है कि रेसलमेनिया में आस्का बियांका बेलर को हरा के न्यू रॉ वुमेन चैंपियन जरूर बनेगी। इंटरकॉन्टिनेंटल टाइटल के लिए ट्रिपल थ्रेट मैच हो रहा है Gunther versus Sheamus versus Drew McIntyre के बीच में और बेटिंग ऑड्स के हिसाब से इस मैच में गुंथर जीतेंगे और गुंथर अपना इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप रिटेन करेंगे। और मुझे भी ऐसी लगता है कि बेटिंग ऑड्स यहाँ भी सही है, क्योंकि गुंथर को wwe एक पुश दे रही है और गुंथर काफी अच्छा परफॉर्म भी कर रहे हैं। अगर गुंथर इस मैच में नहीं जीतते तो फिर इस मैच में जीतने के चांस है ड्रू मैकिंटायर के। तो आइए दोस्तों अब हम बात करते हैं नाइट टू के मेन इवेंट के बारे में, जो कि है roman reigns versus Cody Rhodes का मैच। और ये मैच हो रहा है अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल टाइटल के लिए। एक तरफ है undisputed WWE universal champion Roman Reigns, जो कि 900 प्लस दिन से अनडिफीटेड है और उनके टाइटल रेंज को हजार दिन बस पूरा ही होने वाला है। और दूसरी तरफ है कॉडी रोड्स, जिसके बारे में ये कहा जा रहा है कि कॉडी रोड्स इस बार roman reigns को जरूर हरा देंगे। बेटिंग ऑड्स के हिसाब से कॉडी रोड्स ये मैच जरूर जीतेंगे, लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता है। मुझे लगता है कि यहाँ पर बेटिंग ऑड्स गलत है। roman reigns ने काफी बार बेटिंग ऑड्स को गलत साबित किया है। ड्रू मैकिंटायर और roman reigns के मैच में ड्रू मैकिंटायर के फेवर पे बेटिंग ऑड्स थी, लेकिन roman reigns ने उस वक्त भी बेटिंग ऑड्स को गलत साबित किया था। मुझे ऐसा इसलिए लगता है कि roman reigns और कोडी रोड्स के मैच में roman reigns जीतेंगे, क्योंकि अगर roman reigns हार जाते हैं तो wwe को संभालने लायक अभी कोई भी नहीं है, क्योंकि roman reigns हार के wwe से काफी टाइम का ब्रेक ले लेंगे। और roman reigns अगर wwe से चले गए तो रॉ, स्मैकडाउन, यहां तक कि पेपर व्यू भी कोई नहीं देखेगा, wwe की टीआरपी एकदम गिर आएगी। तो मुझे नहीं लगता कि roman reigns इतनी जल्दी अपना टाइटल हारने वाले हैं। तो दोस्तों आप लोग कमेंट में जरूर बताइए कि आपको क्या लगता है, क्या roman reigns इतनी जल्दी अपना टाइटल हारेंगे या नहीं। और आइए अब हम लोग बात करते हैं wrestlemania 39 के नाइट वन के बारे में कि नाइट वन में क्या क्या होने वाला है। wrestlemania 39 के नाइट वन का पहला किक ऑफ मैच हो रहा है John Cena versus Austin Theory के बीच में।
यूनाइटेड स्टेट टाइटल के लिए। ऑस्टिन थ्योरी लंबे टाइम से जॉन सीना को चैलेंज करना चाहते थे और ये रूमर्स भी आ रहे थे काफी टाइम से कि जॉन सीना और ऑस्टिन थ्योरी का मैच होगा और फाइनली ऑस्टिन थ्योरी को ये मौका मिल गया जब रॉ में जॉन सीना रिटर्न आए थे तो ऑस्टिन थ्योरी ने बिना कुछ सोचे समझे जॉन सीना को चैलेंज कर दिया रेसलमेनिया के लिए। पहले तो जॉन सीना ने इस मैच के लिए इनकार कर दिया, लेकिन उसके बाद जॉन सीना ने ऑस्टिन थ्योरी की बात मान ली और उसके बाद जॉन सीना ने ऑस्टिन थ्योरी की काफी बेइज्जती की। तो फाइनली wrestlemania 39 में यूनाइटेड स्टेट टाइटल का मैच हो रहा है Austin Theory versus John Cena के बीच में। इस मैच को लेकर बेटिंग ऑड्स आ चुके हैं और बेटिंग ऑड्स के अनुसार इस मैच में ऑस्टिन थ्योरी फेवरेट है। ऑस्टिन थ्योरी जॉन सीना को हरा के अपने यूनाइटेड स्टेट टाइटल को बचा लेंगे और मुझे भी ऐसी लगता है कि बेटिंग ऑड्स सही है, क्योंकि अगर John Cena United State champion बन जाते हैं तो जॉन सीना तो wwe में ज्यादा फाइट कर नहीं सकते, क्योंकि उन्हें मूवीज की शूटिंग करनी रहती है और भी उन्हें बहुत सारे काम है, वो काफी बिजी है, तो इसलिए जॉन सीना wwe में ज्यादा टाइम बिता नहीं सकते। तो इसलिए John Cena United State champion नहीं बनेंगे और इस मैच में विनर बनेंगे ऑस्टिन थ्योरी। वैसे अगर wwe को हमें सरप्राइज देना हो तो ऐसा भी हो सकता है कि जॉन सीना बन जाए न्यू यूनाइटेड स्टेट चैंपियन। तो दोस्तों आप लोग भी कमेंट में जरूर बताइए कि आपको क्या लगता है कि जॉन सीना और ऑस्टिन थ्योरी में कौन चैंपियन बनेगा, ऑस्टिन थ्योरी या फिर John Cena. Thirty women's Royal Rumble match की विनर रिया रिप्ले भी शार्लेट के साथ फाइट कर रही है स्मैकडाउन वुमेन्स टाइटल के लिए, वो भी नाइट वन में। और इस मैच के लिए बेटिंग ऑड्स आई है कि इस मैच की विनर बनेंगी रिया रिप्ले और मुझे भी ऐसी लगता है कि रिया रिप्ले शार्लेट को हरा के न्यू स्मैकडाउन वुमेन्स चैंपियन बन सकती है। वुमेन्स टैग टीम मैच भी हो रहा है और इस मैच में मुझे ऐसा लगता है कि बेकी लिंच और लीता इस मैच की विनर बनेंगी और बेटिंग ऑड्स भी यही कहते हैं कि ये दोनों ही इस मैच की विनर बन सकती है। अनडिस्प्यूटेड टैग टीम चैंपियनशिप के लिए सैमी ज़ेन और केविन ओवेंस वर्सेस the Usos का मैच हो रहा है और इस मैच में बेटिंग ऑड्स यही कहते हैं कि सैमी ज़ेन और केविन ओवेंस the Usos को हरा के new undisputed tag team champion बनेंगे। यहाँ मुझे ऐसा लगता है कि बेटिंग ऑड्स गलत साबित हो सकती है, क्योंकि अगर the Usos Kevin Owens और सैमी ज़ेन से हार गए तो उसोस का टैग टीम टूट जाएगा, जो कि काफी स्ट्रॉन्ग है और वो काफी लंबे टाइम से चैंपियन है। और मुझे नहीं लगता कि roman reigns के हारने से पहले the Usos अपना टैग टीम टाइटल हारेंगे, तो मुझे लगता है कि इस मैच में the Usos अपने टैग टीम टाइटल को बचा लेंगे। नाइट वन में रे मिस्टीरियो और डोमिनिक का भी मैच हो रहा है और इस मैच में जीत सकते हैं डोमिनिक मिस्टीरियो, क्योंकि डोमिनिक जीतेंगे रे मिस्टीरियो से, वो भी रेसलमेनिया में, तो उन्हें एक अच्छा खासा पुश मिलेगा। नाइट वन में सेथ रॉलिंस और लोगन पॉल का भी मैच हो रहा है और इस मैच में जीतेंगे सेथ रॉलिंस और वो लोगन पॉल को हरा के अपना बदला पूरा करेंगे। और अब बारी आती है ब्रॉक लेसनर वर्सेस ओमास के मैच के बारे में और इस मैच में कौन जीत सकता है मैं आपको बताता हूँ। इस मैच के लिए भी बेटिंग ऑड्स आ चुकी है और बेटिंग ऑड्स के हिसाब से इस मैच के विनर बन सकते हैं the beast incarnate Brock Lesnar. और मुझे भी ऐसी लगता है कि इस मैच में यही होगा, क्योंकि ब्रॉक लेसनर को wwe wrestlemania 39 जैसे इवेंट में ओमास के हाथों तो नहीं हरवाएगी, क्योंकि अगर wwe ऐसा करती है तो ब्रॉक लेसनर का पूरा पुश खत्म हो जाएगा, जो कि मुझे नहीं लगता है कि wwe अभी अफोर्ड कर सकती है। इसी के साथ एक और रूमर्स भी आ रहे हैं कि ब्रॉक लेसनर का ये आखिरी मैच है और उसके बाद ब्रॉक लेसनर रिटायर हो जाएंगे। तो दोस्तों मुझे नहीं लगता कि ब्रॉक लेसनर इतनी जल्दी रिटायर होने वाले हैं। wwe को अभी ब्रॉक लेसनर की जरूरत है, क्योंकि wwe में अभी तीन ही सबसे अच्छे सुपरस्टार है, roman reigns, ब्रॉक लेसनर और जॉन सीना। और मुझे नहीं लगता कि इतनी जल्दी wwe इन तीनों में से किसी भी सुपरस्टार को जाने देगी। तो wwe को भी ब्रॉक लेसनर की जरूरत है और मुझे ऐसा लगता है कि ब्रॉक लेसनर wwe से कुछ टाइम का ब्रेक जरूर ले सकते हैं, लेकिन वो wwe अभी छोड़ के नहीं जाएंगे। तो दोस्तों आप लोग भी कमेंट में जरूर बताइए कि आपको क्या लगता है कि नाइट वन में कौन कौन विनर बन सकता है और आपके हिसाब से नाइट वन का सबसे इंटरेस्टिंग मैच कौन सा है, जॉन सीना ऑस्टिन थ्योरी या ब्रॉक लेसनर और ओमास का। कमेंट में ये सारे सवालों का जवाब जरूर दीजिएगा और मैं मिलता हूं आपको थोड़ी देर में wwe wrestlemania 39 के नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो अभी के लिए बस इतना ही दोस्तों, मैं मिलता हूं आपको थोड़ी देर में। Thank you and good bye.